Disclaimer, this video is for education purpose only. We don't provide any tips.
Good evening to all of you. आज का जो सेशन रहेगा वो पहले तो वीकली एनालिसिस कर लेते हैं कि नेक्स्ट वीक मार्केट का मूवमेंट किस तरीके का हो सकता है। और अगर हम देखेंगे तो अभी नेक्स्ट मंथली एक्सपायरी वाला भी सीरीज स्टार्ट हो गया है, है ना। मंथली एक्सपायरी था प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन जो भी थर्सडे का था, उसमें प्रीवियस मंथ का जो सीरीज़ है वो कंप्लीट हो गया है, नया सीरीज़ स्टार्ट हुआ है। नया सीरीज़ स्टार्ट जो हुआ है उसमें भी ठीक है, मार्केट का मूवमेंट अपसाइड में ही था। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि nifty का ट्रेंड क्या है मंथली सिनेरियो के हिसाब से। तो मंथली सिनेरियो के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो क्लोजिंग है वो CPR के ऊपर हुआ है। तो यहाँ पे क्लियर कट है कि ट्रेंड जो है वो अपवर्ड अभी भी है, क्योंकि वीवैप का लाइन 20 EMA के ऊपर है। अगर हम आते हैं वीकली सिनेरियो पे, तो वीकली नेक्स्ट वीक में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो वीवैप और 20 EMA का कॉम्बिनेशन क्लियर कट बोल रहा है कि नेक्स्ट वीक मार्केट का ट्रेंड अभी भी अपवर्ड है। अब हम जो CPR का जो सेंटर लाइन है वीकली बेसिस पे, इसको हम शिफ्ट कर लेंगे नेक्स्ट वीक वाले में, ताकि अगर मान लो मार्केट में नीचे की ओर मूवमेंट आता है तो ये एक मेजर सपोर्ट का काम करेगा जो हमको इंट्राडे में देखना है। तो वीकली CPR के हिसाब से उसका सेंटर लाइन को हम एक ब्लैक कलर के लाइन से मार्क कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको क्लियर विजिबल है कि जो वीवैप का लाइन है वो 20 EMA के ऊपर है और प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में अच्छा खासा कंसोलिडेशन हुआ है। तो संभावना यही है कि मार्केट में मूवमेंट बड़ा आ सकता है मंडे के दिन। तो अगर हम इंट्राडे सिनेरियो देखते हैं कि मंडे को मार्केट किस तरीके का रह सकता है, तो यहाँ पे आपको क्लियर कट दिख रहा है कि नेरो CPR है, और नेरो CPR होने के बाद भी ये जो R1 previous day high है और S1 previous day लो है, इनके बीच का डिस्टेंस कम है, मतलब मंडे को बड़ा मूव कंफर्म आना है। ठीक है, तो हमने पहले देख लिया मंथली बेसिस पे मार्केट का ट्रेंड अपवर्ड है, वीकली बेसिस पे मार्केट का ट्रेंड अपवर्ड है, और इंट्राडे सेटअप में भी देखते हैं तो इंट्राडे सेटअप के हिसाब से भी मार्केट का ट्रेंड अपवर्ड है। और अगर नेक्स्ट डे मंडे को अगर मार्केट में फर्स्ट ग्रीन कैंडल बनता है और वो CPR के ऊपर बनता है और क्लोजिंग जो है फर्स्ट ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग ग्रीन में बनता है, तो आप देखेंगे कि R2 level तो ब्लाइंडली जाएगा, आंख बंद करके जाएगा, और R2 level के बाद ऊपर की ओर भी मूव आ सकता है क्योंकि एक्सट्रीमली नेरो CPR है, तो R4 तक जा सकता है मंडे को। संभावना यही है कि ऊपर की ओर मूवमेंट होगा क्योंकि ओवरऑल सिनेरियो अभी अप ट्रेंड का है। अगर नीचे आता है तो नीचे कहीं ना कहीं से हमको रिवर्सल का ही प्लान करना है, जहां से रिवर्सल का सिग्नल मिलेगा वहां से फिर से बाइंग इमर्ज हो सकता है और ट्रेंड ऊपर की ओर रहने की संभावना ज़्यादा है।
अब देख लेते हैं banknifty का क्या सिनेरियो है। तो banknifty का सबसे पहले हम मंथली बेसिस पे देख लेते हैं सिनेरियो क्या है। तो मंथली बेसिस पे अगर हम सिनेरियो देखेंगे तो यहाँ पे एक कंसोलिडेशन में ही है कि जो दो महीना पहले जो था उसके बाद जो करंट जो मंथ है उसमें CPR का जो लेवल है उसके नीचे ही प्राइस चल रहा है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे कि वीवैप का लाइन 20 ईएमए के ऊपर निकल चुका है, मतलब banknifty भी यहाँ से पॉजिटिव सिग्नल दे चुका है मंथली सिनेरियो के हिसाब से। अब नेक्स्ट वीक के हिसाब से देख लेते हैं, तो वीकली हिसाब से देखेंगे तो एकदम बढ़िया यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है और वीकली बेसिस पे देखेंगे तो नेरो CPR है और जो R one previous day high और CPR है इसके बीच में डिस्टेंस कम है। डिस्टेंस कम है मतलब बड़ा मूवमेंट ऊपर की ओर देखने को मिल सकता है, क्योंकि ट्रेंड ओवरऑल अप है, अप ट्रेंड है और फर्स्ट वन आवर का कैंडल स्ट्रॉन्ग ग्रीन बनता है और R one previous week high के ऊपर बंद हो जाता है तो आपको बड़ा मूव banknifty में भी देखने को मिलेगा नेक्स्ट वीक में। तो नेक्स्ट वीक में अप ट्रेंड का संभावना ज़्यादा है और बड़ा मूवमेंट आने की संभावना भी है। तो मंडे को अगर आप देखेंगे तो मंडे को आपको बड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा, चाहे वो nifty हो या banknifty हो। तो nifty और banknifty का एनालिसिस हमने समझ लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
For complete learning, you can join our master class, link in the description below.